देश के जनपद अमेठी में दिसा ट्रेनिंग सेंटर द्वारा बच्चों को नई दिसा दिखाने का काम किया जा रहा है दिसा ट्रेनिंग सेंटर बच्चों के लिए मिल का पत्थर साबित हो रहा है मुफ्त में कोचिंग, मुफ्त में सिलाई, मुफ्त में कड़ाई के साथ, मुफ्त में नौकरी भी विभाग द्वारा दी जा रही है दिशा ट्रेनिंग सिंटर और ट्रस्ट के माध्यम से बच्चों को निसुल्क आबेदन करा कर उन्हें निसुल्क ट्रेनिंग दी जाती है इस ट्रेनिंग करने के बाद बच्चे सुरोजगार अभियांच जुड रहे हैं और उन्हें रोजगार के नए नए आउसर मिल रहे हैं चाहे सिलाई कड़ाई का छेतर हो चाहे कला का छेतर हो चाहे अध्यापक बनने का छेतर हो या फिर कोई भी नवकरी हो उसके लिए किसी भी प्रकार का कोई सुल्क बिभाग द्वारा नहीं लिया जाता दिसा ट्रेनिंग सेंटर कहीं न कहीं ऐसे युवाओं और यूतियों के लिए मील का पत्थर साबित हो रहा है युवाओं और लड़कियों का कहना है कि इस ट्रेनिंग सेंटर से उन्हें काफी फायदा है और हम खुद ही अपने रोजगार के स्रजन को अस्थापित कर रहे हैं अमिठी जनपत के गौरिगन जिला मुख्यारे से करीब पांच किलो मीटर दूर है दिसार ट्रेनिंग सेंटर यहां पर सिगेसार फंड के तहर आधुनिक लैब बनाए गए हैं इसके साथ ही सिलाई कड़ाई के लिए मसीने भी लगाई गई हैं यहां पर अलग अलग समय में छात्र छात्राओं को प्रसिक्षन दिया जाता है तीन वर्सों से यह कार लगातार चल रहा है और अब तक सेंकलो बच्चों को यह प्रसिक्षन दिया जा चुका है आपको बता दें कि इस अभियान में कहीं न कहीं युवाओं और यूतियों को रूजगार से जुड़ने का अवसर प्राप्त हो रहा है और बेरूजगारी की समस्य को भी खत्म किया जा रहा है दिशा ट्रेणिंग सेंटर द्वारा समय समय पर बच्चों को छात्रवित यूजना का लाब भी दिया जाता है इसके साथ ही जो भी बच्चे चायनित होते हैं उनको नवकरियों के लिए भेजा जाता है ट्रेणिंग सेंटर के अलावा बच्चों को सुरक्षा के भी कदम प्रवावा इससे नव्वे पर नव्चा जाता है कि आप कहां से सीध करिये कितना मज़दगार होगा आपके लिए इससे आगे चल के बहुत सारे मनददगार होगे जैसे हमारे रोजगार में भी विरोजगारी चारहे है मेरा नाम रतने सिंग है मैं भागनपुर से आता हूं यहां एक्षाज सेंटर में यहां फिरी में जो है कंप्यूटर सिखाते हैं जो आगे चल के हमेरे रोजगार प्रदान करेगा और जो है हम अपने मतलब इंकम को मतलब बढ़िया से बढ़ा पाएंगे इसका कोई सुलक उलक तो लिया जाता है कि नहीं लिए यहां पर मतलब फ्री में इनी सुलक है फायता हो रहा है इसे आपको जी हां ठीकरिया लिशाज जरीन सेंटर है यहां पर 45 दिन का कोर्स चलता है और उसमें हर बैज में 22 बच्चे रहते हैं इसमें हम लोग 45 दिन कोर्स कुछ तुछ फूरा करवा कर टेडिंग देते हैं शलूं मसीन अपरेटर की ट्रीनिग है जिसमें यह लोग एस्पूर्ट कंपणी में फरिताबाद जाकर यहां पर जाप करते हैं और यहां पर इस प्रफारीश दिन को शिर्शा ज़ेते हैं यहां कर कैसे इनको शिलाई करन है कैसे स्पोर्ट कंपनी में इनको काम करना है इन सब की टेनिंग दे करके इनको वहां पर हम लोग 45 दिन के बाद इनका टिकट करबा कर फरीदाबाद भेजते हैं और अभी तक लगभग हमने 300 बच्चों को टेनिंग दे चुकी हूं और जिसमें से 200 बच्चे लगभग यहां फरीदाबाद और नौड़ा में जॉब कर रहे हैं और ऐसे ही हमारे पास 45 दिन के बाद 20 बच्चे 22 बच्चों की टेनिंग इनको दी जाती है सर्देनिगाद इसा टेनिंग सेंटर में जो भी यहां सुझधाई मिलती हैं बच्चों को धागा हुआ, कटर हुआ, पैन, टैंसल हुआ, जो भी सिलाई के मटेरियल मिलते हैं सारा एसे-स इनको फ्री उपलब दे कर आती है और यहां पर हम लोग जो सेदफा सिछा रिए सारी निसल्क होती है जो भी टेरिंघ खी है कोई सुल्क नहीं है इनके पास और यहाँ से जाने कista बाद बहुत सारे गरीब बच्चे जो गाऊंसे जैसे बच्चों को यहां पर लाते हैं और उनको ट्रेनिंग देते हैं और वो अपनी मापाप का थोड़ा बहुत हेल्प कर सकते हैं उनका सहारा बनते हैं